12 साल की लोवेस्ट मैन्युफैक्चरिंग है। ये गाने गाएंगे, झूठ बोले, अरे सुन ले, बता दो आगे सुन, अरे सुन लेंगे, आपके गाने का प्रोग्राम रखेंगे।
अभी बताऊंगा मैं। हाँ,
फिर कूदने लगे, कूदो मत, कूदो मत प्रभु, अरे मत, आराम से सुनो, आराम।
बस कूदो मत, कूदो मत क्या भैया, मैं तो कूद भी सकता हूं, कूद जा, मैं तो हल्का नहीं, आप कूदो कूदो ना, मैं नहीं कूदूंगा।
अच्छा चलो आओ आओ आओ, कूदो, आओ। फिर इसको बांटना चाहते हो, शर्म नहीं आती आपको? देश को बांटते हो यहाँ पे। आप ऐसी बेतुकी बातें टीवी पर आके करके अपनी हंसी क्यों उड़वाते हो आप?
भारत में मीडिया डिबेट्स में असल मुद्दों पर चर्चा कम ही होती है और इन डिबेट्स में जब कोई विपक्षी नेता असल मुद्दे उठा भी लेता है तो उसे सही से जवाब नहीं मिल पाता। bjp नेता अक्सर असल मुद्दों पर बात को गोलमोल कर विपक्षी नेता पर हावी हो जाते हैं, पर कुछ ऐसे नेता भी हैं जो अपनी बात सही से रखना जानते हैं। आज हम बात कर रहे हैं कांग्रेसी नेता Gourav Vallabh की। Gourav Vallabh ही थे जिन्होंने Sambit Patra से 5 ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं वो सवाल किया था। आज हम उनकी कुछ मजेदार डिबेट्स देखेंगे जिनमें वह bjp नेता से तीखे सवाल कर रहे हों। एबीपी news पर Gourav Vallabh और Sambit Patra के बीच बहस हुई। इस बहस में संबित ने मोदी जी की उपलब्धियां गिनानी शुरू कर दी। इसके जवाब में Gourav Vallabh ने संबित को करारा जवाब दिया। देखिए ये मजेदार debate.
ये यहाँ बैठे वहाँ मोदी जी के कोई खुफिया कैमरे लगे हुए हैं तो ऐसे बोलते हैं जैसे देख रहे हो। मैं देख रहा था मोदी ने ऐसे बोला, trump ने ऐसे वापस।
क्यों टीवी में आप दिखाने रहे थे लाइव शो?
अरे ये क्या आप लाइव देखते हो?
नहीं, आप टीवी में लाइव शो, भैया लाइव शो आप लोगों ने देखा कि नहीं?
अरे लाइव शो दिखाते हो क्या? लाइव शो दिखाते हो क्या? क्या कौन क्या बोल रहा है वो दिखाते हो क्या?
लाइव शो नहीं दिखाते हो आप लोग?
कैसी बचकानी बातें करते हैं।
नहीं, मैं सुमित जी मैं समझ नहीं पा रहा हूं, आप लाइव शो दिखा रहे थे कि नहीं दिखा रहे थे?
कोई प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति, हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री और अमेरिका के
सारी दुनिया दिखा रही थी, पूरा
तो ये क्या बोल रहे हैं?
राष्ट्रपति ऐसे बात कर रहे हैं, वो ये यहाँ पे लाइव।
देश दिखा रहा था।
देखिए, बचकाओ मत, लोगों को समझाओ मत।
मैं लाइव शो देख रहा था भैया, और मैं आपसे पूछ रहा हूं लाइव शो हो रहा था कि नहीं?
और फिर बता रहा, ये भी फिर कूदने लगे, फिर कूदने लगे।
बस कूदो मत, कूदो मत क्या भैया, मैं तो कूद भी सकता हूं, आप कूदोगे तो स्टेज टूट जाएगा, सोचो।
कूदो मत, कूदो मत प्रभु, अरे मत, आराम से सुनो, आराम से सुनो, आप सुनो, आप सुन जाओ, आप आराम से सुनो, आराम से सुनो, कूदो मत, आराम से, संयम।
मैं तो कूद सकता हूं भैया, मैं लाइट वेट हूं भैया, कूद जा, मैं तो हल्का नहीं, आप कूदो कूदो ना, मैं नहीं कूदूंगा, आप कूदो कूदो कूदो, 1 2 3 कूदो कूदो, 1 2 3 कूदो कूदो।
अच्छा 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 अच्छा, चलो आओ आओ आओ, कूदो, आओ। फिर और क्या करें, कूद के दिखाओ। बोल रही है मैं कूद सकता हूँ, क्या बात कर रहे हैं। <laughs>
aaj tak पर भारत की अर्थव्यवस्था पर debate हुई। इस debate में Gaurav Bhatia ने कुछ आंकड़ों के साथ congress पार्टी की आलोचना की और एक गाना भी गाया, जिस पर Gourav Vallabh ने इसका मुंह तोड़ जवाब दिया।
और एक बहुत देशद्रोही संस्था अंजना जी, आईएमएफ, देशद्रोही। उन्होंने बोला आईएमएफ ने कि मोदी जी की जो अर्थव्यवस्था है वो अगले साल 4% रहने वाली जीडीपी ग्रोथ। देशद्रोही है ना भाई, देशद्रोही है ना?
गलत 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 बोल रहे हैं ना, झूठ तो मत बोलिए।
ये तो बता, पहले ये तो बता दो। अरे भाई मेरे पास आए, अरे भाई ऐसे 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 भाई ऐसे ऐसे ग्रोथ रेट जीडीपी की 4.5% और आईएमएफ के प्रोजेक्शन के अनुसार अगली साल 4%।
झूठ बोले कौआ काटे, काले कौए से डरियो।
और ये बोल रहे हैं, गाने गा रहे हैं, झूठ बोले कौवा। अरे गा लेना भाई, एक प्रोग्राम आपका पूरा रखेंगे, सबको बुला, सब आना भाई इनका गाना सुनने।
मैं भी बताऊंगा कौन झूठ बोल रहा है, चिंता ना करिए, अपनी बात कहिए पहले।
12 साल के लोवेस्ट कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी है, 12 साल की लोवेस्ट जीडीपी है, 12 साल की लोवेस्ट मैन्युफैक्चरिंग है। ये गाने गाएंगे, झूठ बोले, अरे सुन ले, आगे अरे सुनेंगे, आपके गाने का प्रोग्राम रखेंगे, हम आएंगे उसको सुनेंगे।
अभी बताऊंगा मैं। rahul gandhi आएंगे
अरे भाई जीडीपी की बात हो गई, rahul gandhi, अभी थोड़ी देर में सोनिया जी का भी नाम लेंगे।
क्यों नहीं? अरे जीडीपी।
एबीपी news पर सुधांशु त्रिवेदी और Gourav Vallabh के बीच CAA NRC के मुद्दे पर तीखी बहस हुई। इस बहस में Gourav Vallabh ने CAA में एक शब्द को लेकर सवाल किए, जिसके जवाब में सुधांशु चुप दिखाई दिए।
हमने ये नहीं कहा कि हम मुसलमानों को नहीं देंगे, धार्मिक प्रताड़ना के आधार पर नहीं मिलेंगे, व्यक्तिगत आधार पर मानेंगे।
मैंने 4 मिनट तक सुधांशु जी की बात सुनी। मुझे ये बार बार बताइए सुधांशु जी, इस 2 पेज में जो आप बार बार बोलते हो कि धार्मिक उत्पीड़न के आधार पर देंगे, ये एक्ट में कहां लिखा हुआ है मुझे बता दीजिए। मैं आपको बार बार विनती करता हूं, ये पढ़ के बना दीजिए, ये पढ़ के बता दीजिए, वरना बरगलाइए मत लोगों को यहाँ पे आके, झूठ मत बोलिए, झूठ।
आपको उत्पीड़न नहीं दिखाई, आप एक बार कह दीजिए कि उत्पीड़न नहीं होता। एक्ट में नहीं, स्टैच्यूज बाईलॉज में लिखता है, स्टैच्यू रीजन स्टैच्यूज में लिखे जाते हैं। आप कह दीजिए उत्पीड़न नहीं हो रहा है, आप कहिए मुझे लिखा हुआ चाहिए उत्पीड़न के लिए।
मैं अरे कई बार कमाल की बात है, ये एक्ट से मैं इनको बार बार चैलेंज कर रहा हूं, बार बार पूछ रहा हूं इनसे कि धार्मिक उत्पीड़न शब्द कहां लिखा हुआ है।
भाई एक्ट में रीजंस नहीं लिखे होते।
जो सीएए की बात कर रहे हैं ना, ये बार बार इन्होंने अपना वक्तव्य क्या स्टार्ट किया कि भाई वहां पे प्रताड़ना हो रही थी, इस एक्ट में प्रताड़ना शब्द तक नहीं है। आप झूठ बोल के देश को बांटना चाहते हो, शर्म नहीं आती आपको? देश को बांटते हो यहाँ पे। मैंने आपसे 3 पेजों में बार बार पूछा।
aaj tak पर राजीव गांधी फाउंडेशन के मुद्दे पर हुई debate में Sambit Patra ने फिजिकल डेफिसिट का जिक्र किया, जिस पर Gourav Vallabh ने उनसे इसका मतलब पूछ लिया, जिस पर संबित ने क्या जवाब दिया आप ही सुनिए।
अब इन्होंने बात कही कि ट्रेड डेफिसिट बढ़ गया, इन्होंने कहा ट्रेड डेफिसिट बढ़ गया।
हाँ, लाफिंग हो गई पूरी, इनकी लाफिंग पूरी हो गई है।
संबित भैया ट्रेड डेफिसिट क्या होता है जरा बताना। अंजना जी आप थोड़ी मदद कर दीजिए, आपने कई लोगों को कौन बनेगा करोड़पति दिखाया।
नहीं, मैं कुछ नहीं जानता भैया, मैं ट्रेड डेफिसिट छोड़ो, पहले ये बताओ कि मोटा माल कहाँ छुपाया है ये बताओ।
भैया बताना ट्रेड डेफिसिट क्या होता है? नहीं बताओ ना भैया, बताओ ना भैया, बताओ ना संबित भैया, बताओ ना, बताओ ना।
अरे मैं तो मूर्ख हूं, मुझे नहीं पता है ट्रेड डेफिसिट क्या होता है गौरव भैया।
आपने बोला अभी अभी बोला ना संबित भैया, बताओ ना ट्रेड डेफिसिट।
मगर ये बताओ ये मोटा माल कहाँ छुपा के रखा हुआ है माँ बेटे ने। पूछा नहीं, कौन सा सवाल पूछा?
आज देश जानना चाहता है। Sambit Patra online, बताओ ट्रेड डेफिसिट क्या होता है, बताइए ना ट्रेड डेफिसिट क्या होता है, बताइए ना, ऐसे ना करो संबित भैया, बता दीजिए ना प्लीज, बता दीजिए ना, बता दीजिए
नहीं, प्रोफेसर साहब मैं पूछ रहा हूं सवाल आपसे, पैसा कहाँ छुपाया है ये बताओ। ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बीच में जो डिफरेंस होता है ये सब मेरे से मत पूछो, ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट का डिफरेंस मेरे से मत पूछो।
संबित,
प्लीज। अंजना जी बचा लीजिए इनकी बेइज्जती होने से, मेरी आपसे अरे बताइए ना, क्या
अरे उन्होंने खुद ही बता दिया है गौरव जी, आगे बढ़िए।
अरे अभी चिंता
बताए, बताइए ना।
उन्होंने कहा।
करो, की तरफ इस debate को मत लेकर जाइए।
मैं ये बताना चाहता हूँ इनको कुछ आता है नहीं, यहाँ आके चिल्ला चोट करते हैं, झूठ बोलते हैं, डोरेमोन बन के आ जाते हैं।
ये बताइए क्या आयात किया, कितने पैसे आयात किए और कितना माल india से निर्यात किया।
बताइए ना, बताइए ना भैया।
राजस्थान की राजनीति पर aaj tak पर हुई debate में bjp नेता शहनवाज हुसैन ने Gourav Vallabh को bjp का बताया, जिस पर Gourav Vallabh भड़क गए और उनके सवाल का करारा जवाब दिया।
देखिए, congress का ये अंदरूनी मामला है। congress में राहुल जी और प्रियंका जी के सामने कोई जनाधार वाला नेता खड़ा न हो जाए, ये योजनाबद्ध तरीके से केंद्र के जरिए किया जा रहा है। जानबूझकर सचिन पायलट हो या ज्योतिरादित्य सिंधिया हो, उनको अपमानित किया गया। Gourav Vallabh जी, आप तो हमारी पार्टी में थे, मैं ऑन एयर कहता हूं, आप भी आ जाइए हमारे में भूला वापिस आके, और आप पूरा देश सुन
आइए आइए, मैं आपको बताता हूँ। मैं आपकी
गौरव जी ये बोल लें।
रहा है, सुन लीजिए,
पार्टी में था, आप मेरी पार्टी में थे, कुछ तो सोच समझ के बोलिए।
गौरव जी, गौरव जी, गौरव जी, गौरव जी, अभी अभी अभी
ये रोहित जी, ये क्या हो रहा है? अच्छा बताइए
ये
मैं गौरव जी।
बताइए बताइए भाई साहब।
सुन लीजिए।
शहनवाज भाई, आप जैसे अच्छे व्यक्ति को टिकट तक नहीं देती है पार्टी, दुख होता है ना, इतने बड़े केंद्रीय मंत्री रहे हुए आदमी को बिहार से टिकट तक नहीं मिलता है।
हैं, अरे भाई फिर मेरा विषय क्यों ला रहा है सर?
आपके साथ व्यवहार अच्छा नहीं कर रहे, मैं मानता हूँ। मैं आपको बताना चाहता हूँ शहनवाज भाई, मैं सीए इंस्टीट्यूट का निदेशक था, तो कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन ही नहीं कर सकता हूं। आप ऐसी बेतुकी बातें टीवी पर आके करके अपनी हंसी क्यों उड़वाते हो आप?
अरे भाई।
Gourav Vallabh अक्सर अपनी हर debate में जनता के मुद्दों पर सवाल करते ही हैं। अगर bjp नेता उन पर हावी होते दिखाई दिए तो उसे भी वे अपने जवाबों से चुप करवाना जानते हैं। हम यही उम्मीद करेंगे कि विपक्ष इसी तरह से सरकार से आगे भी सवाल करते रहे। Bureau report, Punjab today TV.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.